हेलो डीएवियंस, मेरा नाम है Manish and welcome to DAV Guru. ये क्लास फाइव का पहला एक्सप्लेनेशन वीडियो है और आज हम लोग साइंस के चैप्टर नंबर वन को डिटेल में पढ़ने वाले हैं। इस चैप्टर का टाइटल है my body. इसमें हमें अपने बॉडी के बारे में डिटेल में पढ़ना है। हमें जानना है कि हमारे बॉडी में कौन-कौन से कंपोनेंट्स हैं और उन कंपोनेंट्स का क्या-क्या फंक्शन है। इस चैनल पर जितने वीडियोस हैं वो आपके पढ़ाई को और भी ईजी और इंटरेस्टिंग बना देंगे। उनको देखने के लिए सिंपली आपको यूट्यूब पर DAV Guru सर्च करके इस चैनल पर आ जाना है। उसके बाद आपको PLAYLIST में जाना है। यहाँ पर आपको आपके क्लास के हर सब्जेक्ट का वीडियोस मिल जाएगा जिसको आप बिल्कुल फ्री में एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पर डेली नए वीडियोस भी ऐड होते रहते हैं, तो अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी क्लास हो उसका एक नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। इससे पहले कि हम लोग चैप्टर को पढ़ना कंटिन्यू करें, जल्दी से ब्रेन मैपिंग कर लेते हैं ताकि एक ब्रीफ आइडिया हमें मिल जाए कि इस चैप्टर में कौन-कौन सा टॉपिक्स हमें पढ़कर कंप्लीट करना है। सबसे पहले तो इस चैप्टर में हमें इंट्रोडक्शन देखना है कि आखिर इस चैप्टर में है क्या। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे ब्रीथिंग सिस्टम के बारे में, सांस हम लोग कैसे लेते हैं, कौन-कौन सा ऑर्गन्स इन्वॉल्व होता है उसके बारे में पढ़ेंगे। फिर हमें स्केलेटल सिस्टम के बारे में पढ़ना है जिसके चार पार्ट्स हैं, स्कल, बैकबोन, रिबकेज और लिम्स। उसके बाद हमें जॉइंट्स के बारे में पढ़ना है, चार तरह का जॉइंट होता है, चारों के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। उसके बाद सेंस ऑर्गन्स के बारे में पढ़ेंगे। आपको पता है पांच सेंस ऑर्गन्स होता है, eyes, nose, ear, tongue, skin. उसके बाद सबसे अंतिम में हम लोग पढ़ेंगे sense organs in different animals, अलग-अलग तरीके के जानवरों में कैसा सेंस ऑर्गन पाया जाता है, जैसे कि इंसेक्ट में कैसा सेंस ऑर्गन होता है, वाटर एनिमल्स में, बर्ड्स में, रेप्टाइल्स में और मैमल्स में। और उसके बाद ये पूरा चैप्टर हम लोग का कंप्लीट हो जाएगा। क्लास को आप पूरा देखिए ताकि हर टॉपिक आपको अच्छे से याद हो जाए और एग्जाम में कहीं से भी क्वेश्चन आए आप उसको आंसर कर पाएँ। Our body works like a machine with the help of various organs present in it. हमारा जो बॉडी है ना वो एक मशीन की तरह काम करता है और इसमें अलग-अलग तरीके के ऑर्गन्स प्रेजेंट हैं। अब बात ये आती है कि ऑर्गन्स होता क्या है। ऑर्गन्स का डेफिनेशन यहाँ से दिया गया है जिसको आपको याद भी करना है। Organs are special structure present in our body that performs specific function. Organs जो होते हैं ना, एक खास टाइप के स्ट्रक्चर होते हैं जो कि हमारे बॉडी में प्रेजेंट होते हैं और उसका एक खास काम होता है जिसको वो पूरा करते हैं हमारे बॉडी में। ऑर्गन्स का एग्जाम्पल भी देखिए यहाँ पर दिया गया है। Heart, eyes and stomach are some of many organs present in our body. तीन एग्जाम्पल यहाँ पर आपको दे दिया गया। Our body consist of many system. हमारे बॉडी में अलग-अलग सिस्टम्स भी होते हैं। अब सिस्टम क्या होता है, तो सिस्टम का डेफिनेशन देखिए यहाँ से दिया गया है। A system is a group of organs that work together for a particular function. किसी भी खास काम को पूरा करने के लिए हमारे बॉडी में बहुत सारे ऑर्गन्स मिलकर काम करते हैं।
और जब बहुत सारे ऑर्गन्स मिल जाते हैं ना किसी एक काम को करने के लिए, तो उसी ऑर्गन्स के ग्रुप को हम लोग सिस्टम बोलते हैं। For example we studied in class four. Class four में आपने पढ़ा होगा that the mouth, the food pipe, stomach and the intestines form digestive system. आपने क्लास फोर में डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में पढ़ा होगा और डाइजेस्टिव सिस्टम जो है ना अलग अलग ऑर्गन्स के मिलने के बाद बनता है। जैसे कि उसमें माउथ भी इंक्लूडेड रहता है, उसके बाद उसमें फूड पाइप भी रहता है, स्टमक भी रहता है, इंटेस्टाइन्स भी रहता है, और ये सब ऑर्गन्स मिलकर डाइजेस्टिव सिस्टम बनाते हैं। Similarly the nose, wind pipe and lungs help us in breathing. उसी तरीके से नोज़ एक ऑर्गन है, विंड पाइप एक ऑर्गन है, लंग्स एक ऑर्गन है, और ये सब ऑर्गन मिलकर ब्रीथिंग के लिए काम करते हैं। मतलब हमारे बॉडी में जो हम लोग सांस लेते हैं ना, हमारा बॉडी जो सांस लेता है उसके लिए ये तीनों ऑर्गन मिलकर काम करते हैं। तो इन तीनों ऑर्गन्स का ग्रुप को भी हम लोग एक सिस्टम बोलेंगे, दैट इज़ ब्रीथिंग सिस्टम. यहाँ पर आपका दो डेफिनेशन हो गया जो कि आपको याद रखना है। एक हो गया ऑर्गन्स का डेफिनेशन जो कि यहाँ से लेकर यहाँ तक है, और इसके बाद एक दूसरा डेफिनेशन हो गया सिस्टम का जो कि यहाँ से लेकर यहाँ तक है। तो इन दोनों डेफिनेशन को आप हाईलाइट कर लीजिए, इसका एग्जाम्पल्स भी देख लीजिए, एग्जाम में अगर पूछा जाएगा तो आप आंसर कर पाएंगे। In this chapter we shall studies about breathing system. इस चैप्टर में हमें पढ़ना क्या क्या है, ब्रीथिंग सिस्टम के बारे में हमें पढ़ना है, द स्केलेटल सिस्टम के बारे में उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे, एंड सेंसरी ऑर्गन्स के बारे में पढ़ेंगे जो कि हमारे बॉडी में प्रेजेंट होता है। तो मेनली तीन चीज़ों के बारे में हमें पढ़ना है। चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं ब्रीथिंग सिस्टम से। ब्रीथिंग सिस्टम हमारे बॉडी में क्यों होता है आपको पता भी होगा। जितने भी लिविंग थिंग्स हैं सभी रेस्पिरेट करते हैं, सांस लेते हैं, ऑक्सीजन को लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। और इसी काम को करने के लिए हमारे बॉडी में एक सिस्टम होता है और उसी सिस्टम को हम लोग बोलते हैं द ब्रीथिंग सिस्टम, या इसको हम लोग रेस्पिरेटरी सिस्टम भी बोलते हैं। All living things take oxygen and give out carbon dioxide. जितने भी लिविंग थिंग्स है, चाहे वो ह्यूमन है या प्लांट्स है, वो ऑक्सीजन लेता है और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ता है। This process is called breathing, और इसी प्रोसेस को हम लोग ब्रीथिंग बोलते हैं, यानी कि सांस लेना बोलते हैं। पौधे भी सांस लेते हैं, उनको भी ऑक्सीजन ही चाहिए सांस लेने के लिए, और कार्बन डाइऑक्साइड वो भी छोड़ते हैं। और ह्यूमंस जो होते हैं और जितने भी दूसरे एनिमल्स हैं वो भी ऑक्सीजन लेते हैं सांस लेते समय और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। The process of breathing takes place continuously. ये जो ब्रीदिंग का प्रोसेस है ना, कंटिन्यूसली हमारे बॉडी में चलते रहता है, विदाउट एनी रेस्ट, बिना रुके हुए। इन ऑल लिविंग बींग्स, जितने भी प्राणी हमारे धरती पर है ना, सबके बॉडी में ऐसा ही होता है। If this process stops for more than two minutes, अगर ये प्रोसेस ब्रीथिंग का जो प्रोसेस है दो मिनट से अधिक रोक दिया गया ना, तो जो लिविंग बीइंग है, जो प्राणी है, वो मर सकता है, दे कैन डाई. इस वाले पैराग्राफ में ये वाला लाइन इंपॉर्टेंट हो गया क्योंकि ये ब्रीदिंग का डेफिनेशन है। यहाँ से लेकर यहाँ तक आप अंडरलाइन कर लीजिएगा। ब्रीथिंग के बारे में हम लोग क्या सीखे, हमारा बॉडी जो ऑक्सीजन को अंदर लेता है और कार्बन डाइऑक्साइड को जो बाहर छोड़ता है ना, इसी प्रोसेस को हम लोग ब्रीथिंग बोलते हैं।
और इसका डेफिनेशन सिंपल भाषा में यहाँ पर दिया गया है। Which parts of your body are involve when you breathe, मतलब जब हम लोग सांस लेते हैं तो हमारे बॉडी का कौन-कौन सा पार्ट उसमें इन्वॉल्व रहता है, कौन-कौन सा पार्ट सांस लेने में हेल्प करता है, उसके बारे में हम लोग यहाँ पर जानेंगे। The air that we breathe in और inhale enters our body through the nasal openings of the nose. जब हम लोग सांस लेते हैं तो हवा जो है ना वो हमारे बॉडी में एंटर करती है, और कहाँ से एंटर करती है? Through the nasal openings of the nose. हमारे नाक में दो ओपनिंग होता है, दो होल्स होता है, उसी के थ्रू हवा हमारे बॉडी में एंटर करती है। इसीलिए हम लोग बोल सकते हैं कि ब्रीदिंग में सबसे पहला ऑर्गन जो इन्वॉल्व होता है वो है हमारा नोज। उसके बाद क्या होता है? The nose is connected to two balloon like structure. हमारा जो नोज है ना वो दो बैलून जैसे स्ट्रक्चर से कनेक्टेड रहता है। इसका नाम क्या है आपको पता भी होगा। Inside the body by a tube called wind pipe. हमारा जो नोज है ना एक ट्यूब के थ्रू इन दोनों बैलून लाइक स्ट्रक्चर से कनेक्टेड रहता है, और इस ट्यूब को हम लोग बोलते हैं विंड पाइप, क्योंकि इसी से होकर विंड हमारे इन दोनों बैलून तक पहुंचता है। इसका नाम क्या होता है? ये दोनों बैलून का नाम क्या है? इसको हम लोग लंग्स बोलते हैं। The two balloon like structure are called lungs. In the lungs oxygen is taken up by blood and carbon dioxide is unloaded. देखिए हमारे बॉडी में ब्लड का सर्कुलेशन होता है, आपको पता होना चाहिए। और ब्लड का काम क्या होता है? हमारे पूरे बॉडी से कार्बन डाइऑक्साइड को उठा कर लाना और फिर हमारे पूरे बॉडी में ऑक्सीजन को पहुंचाना, बस ब्लड का यही काम होता है। तो जब हम लोग सांस लेते हैं ना तो हवा जाकर हमारे लंग्स में जमा हो जाता है। ब्लड क्या करता है? यहाँ से ऑक्सीजन को उठा लेता है और कार्बन डाइऑक्साइड को यहाँ पर छोड़ देता है। This carbon dioxide is then driven out of the body. और उसके बाद ये जो कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पर ब्लड ला के छोड़ा ना वो हमारे बॉडी से निकाल दिया जाता है और एक्सेल्ड, और इसको हम लोग एक्सेलेशन बोलते हैं, थ्रू द नोज, और ये हमारे नोज के थ्रू बाहर निकल जाता है। The oxygen rich blood, oxygen rich blood कहने का मतलब क्या हुआ? जब यहाँ पर ब्लड ऑक्सीजन को उठा लिया ना तो उस ब्लड को हम लोग बोलेंगे oxygen rich blood. From the lungs is circulated to all parts of body. यहाँ से ऑक्सीजन रिच ब्लड, ऑक्सीजन को लेकर जो ब्लड निकला वो हमारे बॉडी के अलग-अलग पार्ट्स तक सर्कुलेट कर देता है ऑक्सीजन को, मतलब हमारे बॉडी के अलग-अलग पार्ट्स तक ऑक्सीजन को पहुंचा देता है। Blood also collects carbon dioxide from all parts of the body and brings it to the lungs, ये आपको पहले ही बताया। और उसके बाद ऑक्सीजन को पहुंचाने के बाद वहाँ से हमारे बॉडी के अलग-अलग पार्ट से ब्लड क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड को उठा कर लाता है और लंग्स तक पहुंचा देता है। और ये प्रोसेस कंटिन्यूअसली चलते रहता है जब तक हम लोग सांस लेते हैं। इस वाले do you know में देखिए एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है, इसको आप याद रखिएगा। यहाँ पर दिया है the right lung is slightly larger than the left. अगर हम लोग इस वाले फिगर में देखें तो ये है आपका राइट, इधर राइट बनाया गया है और इधर लेफ्ट बनाया गया है। तो अगर आप राइट वाले लंग को देखेंगे ना तो उसका साइज बड़ा होता है और जो लेफ्ट लंग होता है उसका साइज छोटा होता है। ऐसा क्यों? आपको पता होगा कि हमारे लेफ्ट साइड में क्या है, हमारा हार्ट है और उस हार्ट को जगह देने के लिए हमारा जो लेफ्ट लंग है वो सेक्रीफाइस करता है और उसी कारण से इसका साइज जो है थोड़ा सा छोटा होता है। अगर ये बोलता कि नहीं नहीं हमको तुम्हारे इतना ही बड़ा होना है, तुम जितने बड़े हो उतना बड़ा हम भी होंगे, तो फिर हमारा प्यारा हार्ट कहाँ पे रहता, उसके लिए तो जगह नहीं बचता। We thus understand that during the breathing process, मतलब जब भी ब्रीदिंग होता है उस समय क्या होता है, oxygen is consumed by the body. Oxygen जो है ना हमारा बॉडी यूज़ कर लेता है, कंज्यूम कर लेता है, खर्च कर लेता है। This helps different organ to get energy to perform different body function. और इसके कारण से हमारे बॉडी में जो अलग-अलग ऑर्गन्स है ना उसको हमारे बॉडी के लिए काम करने के लिए जो एनर्जी चाहिए वो उसको मिल पाता है। Also carbon dioxide is driven out of the body as a waste product. और हमारे बॉडी से कार्बन डाइऑक्साइड जो है ना एक वेस्ट प्रोडक्ट की तरह बाहर निकल जाता है। फालतू सामान है हमारे बॉडी के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड, उसका कोई भी यूज़ नहीं है हमारे बॉडी के अंदर। Our breathing system is always at work. हमारा ब्रीदिंग सिस्टम जो है ना हमेशा काम करते रहता है। आप चाहे सो रहे हैं, खेल रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, आपका ब्रीदिंग सिस्टम हमेशा काम करते रहेगा। Because we have to keep breathing all the time, क्योंकि हमें हर समय ब्रीदिंग करना ज़रूरी है। ब्रीदिंग अगर दो मिनट के लिए भी रुकेगा तो इससे हमें नुकसान होगा। Physical exercises like running, walking and playing help to keep our body and our breathing system healthy. जैसे कि फिजिकल एक्सरसाइजेज जितने भी होते हैं, रनिंग, वॉकिंग, प्लेइंग, इन सब के कारण हमारा जो ब्रीदिंग सिस्टम है ना ये हेल्दी रहता है। तो इसीलिए बोला जाता है कि हमें हमेशा फिजिकल एक्सरसाइजेज करते रहना चाहिए। रनिंग, वॉकिंग, प्लेइंग, ये सब हमें हमेशा करते रहना चाहिए, इससे हम लोग फिट रहते हैं। ब्रीदिंग सिस्टम का एक सिंपल डायग्राम यहाँ पर दिया गया है। एग्जाम में कभी-कभी डायग्राम भी पूछ लिया जाता है। तो कुछ नहीं है, आपको सिर्फ यहाँ पर विंड पाइप बना देना है, उसके बाद दो लंग्स बना देना है, उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा माउथ से कनेक्ट कर देना है और सबका नाम लिख देना है, nose, mouth, wind pipe, lungs और डायफ्राम। डायफ्राम हम लोग इसको बोलते हैं। यहाँ पर देखिए ये जो हमारा लंग्स है ना अपने आप, आ, फैलता सिकुड़ता नहीं है। इसको फैलाने के लिए और इसको सिकुड़ाने के लिए ना एक स्ट्रक्चर हमारे बॉडी में होता है जिसको डायफ्राम बोलते हैं। ये इसको इधर से धकेलता है धकेलता है, उसके बाद ये सिकुड़ता है और उसके बाद हवा हमारे बॉडी से बाहर जाती है। उसी के तरह ये इसको फिर फैलने में भी मदद करता है, तो हवा जो है हमारे बॉडी के अंदर आ पाती है। इसके बारे में ज़्यादा डिटेल में अभी हम लोग को नहीं पढ़ना है, हायर क्लासेस में हम लोग पढ़ेंगे। बस आपको इसका लोकेशन याद रखना है और इसका काम क्या होता है आप याद रख सकते हैं नॉलेज के लिए। अब चलिए हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं जो कि है स्केलेटल सिस्टम। इसका हमारे बॉडी में क्या काम है इसको हम लोग एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। जब भी आप किसी भी बिल्डिंग को बनते हुए देखे होंगे तो वहाँ पर पहले फ्रेम वर्क बनाया जाता है, लोहा का रॉड लिया जाता है, उसको बांध बांध कर एक फ्रेम बनाया जाता है और उसके बाद उसको कंक्रीट से मजबूत किया जाता है। उसी तरीके से हमारे बॉडी के अंदर भी एक फ्रेम वर्क है और उसी फ्रेम वर्क को हम लोग बोलते हैं skeletal system. Skeletal system makes the framework of the body. Skeletal system जो है हमारे बॉडी को एक ढांचा देता है, एक फ्रेम वर्क देता है, It gives shape and support to the body. ये हमारे बॉडी को शेप देता है और हमारे बॉडी को सपोर्ट देता है। अगर हमारे बॉडी से स्केलेटल सिस्टम को हटा दिया जाए ना, तो हम अपने बॉडी को बेंड करके, फोल्ड करके रख पाएंगे, जैसे हम लोग कपड़ा फोल्ड कर देते हैं ना, वैसे ही। The skeletal framework also protect the inner delicate organ. हमारे बॉडी के अंदर में बहुत सारे ऐसे ऑर्गन्स हैं जो कि बहुत ही नाजुक हैं, जिसको अगर चोट लग जाए तो हमें नुकसान हो सकता है, तो उनको प्रोटेक्ट रख के, प्रोटेक्ट करके रखने का काम भी हमारा बॉडी का जो फ्रेमवर्क है, हमारे बॉडी में जो स्केलेटल सिस्टम है वो करता है। The skeleton of an adult human being is made up of 206 bones of different shapes and size. अगर हम लोग एक एडल्ट ह्यूमन की बात करें, एक वयस्क आदमी की बात करें, तो उसके शरीर में 206 हड्डियां होती हैं और सभी हड्डियां अलग-अलग शेप्स की होती हैं और अलग-अलग साइजेस की होती है। अब एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट यहाँ पर डू you know में दिया गया है, जो कि आपको जानकर आश्चर्य होगा। एडल्ट ह्यूमन में तो हम लोग जान गए कि 206 हड्डी होता है, लेकिन अगर हम लोग एक न्यू बॉर्न बेबी की बात करें तो उसके बॉडी में कितना हड्डी होता होगा? उसके बॉडी में 300 बोन्स होते हैं, 300 हड्डी होता है। बड़े लोगों से ज़्यादा हड्डी बच्चे में होता है। ऐसा क्यों? ऐसा इसीलिए होता है, as the child grows some of these bones get fuse together. जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है ना, उसके शरीर के कुछ हड्डी जो होते हैं ना आपस में जुड़ जाते हैं। पहले दो था, आपस में जुड़कर फिर एक हो गया। तो इसके कारण से हम लोग बोल सकते हैं कि बोन्स का जो काउंट होता है, बोन्स की संख्या होती है, जैसे जैसे एक बच्चा बड़ा होता है वो घटते जाता है। तो एक एडल्ट ह्यूमन में 206 बोन्स होते हैं, आपको याद रखना है, और एक न्यू बॉर्न बेबी में 300 बोन्स होते हैं। Bones are hard and strong structures. Bones मतलब हड्डी, हड्डी जो होता है ना हार्ड होता है और स्ट्रॉन्ग होता है, स्ट्रॉन्ग स्ट्रक्चर होता है। They are made up of calcium, phosphorus and some other minerals. ये मिनरल से बने होते हैं। यहाँ पर दो मेन मिनरल्स का नाम दिया गया है जिससे वो बने होते हैं, कैल्शियम और फास्फोरस। ये आपको याद रखना है। Bones are living entities. Bones जो होते हैं ना वो लिविंग होते हैं। हड्डियाँ जो होती है हमारे बॉडी में वो लिविंग होती हैं, तभी तो जब भी हमें चोट लगता है तो हमें फील होता है, बोन हमारा दर्द करता है। They have channels that contain blood vessel. उसमें अलग-अलग चैनल्स होता है ब्लड वेसल्स का। ब्लड वेसल हम लोग किसको बोलते हैं? हमारे बॉडी में ब्लड को एक जगह से दूसरे जगह ले जाने के लिए पतला पतला पाइप्स होता है, उसी पाइप्स को हम लोग ब्लड वेसल बोलते हैं। तो हमारे बोन तक भी ब्लड वेसल जाता है। दे ऑल्सो हैव नर्व्स. हमारे बोन्स में नर्व्स भी होता है। नर्व्स क्या होता है? नर्व्स एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जो कि हमारे बॉडी के लगभग हर पार्ट तक फैला होता है और इसी के कारण से हम कुछ भी फील कर पाते हैं। हमारे बॉडी में कहीं भी हम लोग टच करते हैं ना तो उसको फील करवाने का काम हमारा नर्व्स ही करता है। That are necessary to keep them alive. और ये सब चीज़ हमारे बोन को अलाइव रखने के लिए, हमारे बोन को ज़िंदा रखने के लिए, हमारे शरीर को ज़िंदा रखने के लिए बहुत ज़रूरी है। That is why we feel pain when any of our bones get hurt. और इसी कारण से हमारा बोन जो है लिविंग है, लिविंग एंटिटी है, इसी कारण से जब भी हमें चोट लगता है हमारे बोन में तो हमें दर्द होता है। एक छोटा सा एक्टिविटी यहाँ पर दिया गया है जिससे आपको पता चलेगा कि जैसे जैसे हमारा एज इंक्रीज होता है ना, वैसे वैसे ही हमारे बोन्स का साइज और लेंथ भी इंक्रीज होता है। इसके लिए सिंपली आपको अपने पैर का लेंथ मेजर कर लेना है और उसके बाद आपको अपने पापा के पैर का लेंथ मेजर करना है। आपको पता चलेगा कि आपके पैर का जो लेंथ है वो छोटा है और उनके पैर का जो लेंथ है वो बड़ा है। इससे ये प्रूव हो जाता है कि bones increase in length and size up to a certain age, मतलब एक ख़ास एज तक बोन का जो लेंथ है वो बढ़ते रहता है और एक ख़ास एज के आ जाने के बाद बोन का लेंथ जो है वो बढ़ना बंद हो जाता है। The long bones like the thigh bone and arm bone are hollow from inside. जो लॉन्ग बोन्स होते हैं ना, जैसे कि ये थाई बोन हो गया और ये आर्म बोन हो गया, ये अंदर से हॉलो होते हैं, अंदर से खोखले होते हैं, खाली जगह होता है उसमें। This hollow space is filled with cells and soft materials known as bone marrow. और इसके अंदर सेल्स भरे होते हैं और सॉफ्ट मटेरियल यानी कि कुछ ऐसा चीज़ होता है जो कि बहुत सॉफ्ट होता है और इसी को हम लोग बोन मैरो कहते हैं। Blood cells are manufactured inside this bone marrow. और इसी बोन मैरो के अंदर में ब्लड सेल्स का मैन्युफैक्चर होता है, ब्लड सेल्स बनते हैं, या सिंपली हम लोग बोल सकते हैं कि इसी बोन मैरो के कारण खून बनता है हमारे बॉडी में। Therefore bone marrow is known as the factory for making blood cells. इसीलिए बोन मैरो को हम लोग फैक्ट्री बोल सकते हैं। और किस चीज़ का फैक्ट्री? ब्लड सेल्स का फैक्ट्री, क्योंकि इसी में ब्लड सेल बनता है जो कि हमारे बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर आपका दो लाइन इंपॉर्टेंट हो गया। पहला लाइन तो ये है कि बोन मैरो होता क्या है, और दूसरा लाइन ये कि बोन मैरो को हम लोग factory for making blood cells क्यों बोलते हैं। दोनों का आप अंडरलाइन कर लीजिएगा। Let us study about our skeletal system in some more detail. अब हम लोग अपने स्केलेटल सिस्टम के बारे में और डिटेल में पढ़ेंगे। हमारे स्केलेटल सिस्टम का चार मेन पार्ट्स है। पहला क्या है? पहला है स्कल यानी कि हमारा खोपड़ी। उसके बाद है द बैकबोन यानी कि रीढ़ का हड्डी, ये जो पीछे होता है। उसके बाद तीसरा है रिब केज, ये जो रिब केज पिंजरा जैसा यहाँ पर दिख रहा है ना, इसी को बोलते हैं रिब केज। और उसके बाद चौथा है लिम्स, लिम्स हमारे इसको बोलते हैं। ये हो गया लिम्स पहला, ये हो गया दूसरा लिम्स, ये हो गया तीसरा लिम्स और ये हो गया चौथा लिम्स। मतलब आसान भाषा में बोले तो हाथ और पैर को हम लोग लिम्स बोलते हैं। सबसे पहले स्कल के बारे में पढ़ लेते हैं। स्कल कैसे बना होता है? It is made up of eight flat bones. ये आठ हड्डियों से बना होता है और सभी हड्डियां फ्लैट होती हैं यानी कि चपटी होती हैं। They are closely fuse together और ये सभी हड्डियां आपस में बहुत अच्छे से जुड़ी होती हैं। आपको लगेगा नहीं कि ये हड्डी अलग है और ये हड्डी अलग है। The skull is very important. हमारा जो स्कल है बहुत ज़रूरी है because it protect the most important and delicate organ, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा ज़रूरी और सबसे ज़्यादा डेलिकेट यानी कि सबसे ज़्यादा नाजुक ऑर्गन जो हमारे बॉडी का है, ह्यूमन बॉडी का है, डैट इज़ ब्रेन, उसको प्रोटेक्ट करके रखता है। अगर हमारे बॉडी में ब्रेन नहीं होगा तो हमारे बॉडी में जितना बाकी का ऑर्गन है वो सब भी काम करना बंद कर देगा। There are two jaws, upper and lower. हमारे स्कल में दो जॉज होता है, एक होता है अपर जॉ, ये पूरा अपर जॉ कहलाएगा, और जो नीचे है ना इसको हम लोग बोलेंगे lower jaw. The lower jaw is movable, नीचे वाला जो जॉ होता है उसको हम लोग मूव कर सकते हैं। The movement of lower jaw help us to eat, talk और लाफ, और इसी कारण से हम लोग खाना खा पाते हैं, बात कर पाते हैं और हंस पाते हैं। हमारे स्केलेटन सिस्टम का दूसरा जो पार्ट है वो है हमारा बैकबोन। अब चलिए बैकबोन के बारे में पढ़ लेते हैं। यहाँ पर देखिए इसका फोटो दिया गया है। The backbone is connected to the skull. हमारा जो बैकबोन है ना वो स्कल से कनेक्टेड होता है, यहाँ पर हमारा स्कल लगा होता है। It is made up of 33 small bones called vertebra. और ये जो हमारा बैकबोन है ना 33 अलग अलग छोटे छोटे बोन से मिलकर बना होता है, जिनको हम लोग वर्टिब्रा बोलते हैं। These small bones taken together make a strong vertebral column. ये सभी छोटे छोटे जो बोन्स होते हैं ना, जब आपस में जुड़ जाते हैं ना तो एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग, बहुत ही मजबूत वर्टिब्रल कॉलम बनाते हैं, एक कॉलम बना देते हैं कुछ इस तरीके से। It protect the spinal cord, और ये हमारे स्पाइनल कॉर्ड को भी प्रोटेक्ट करता है। स्पाइनल कॉर्ड क्या होता है ध्यान से समझिए। यहाँ पर हमारा स्कल होता है और उसके अंदर में ब्रेन होता है। हमारा ब्रेन से एक वायर के तरह निकला होता है और हमारे वर्टिब्रल कॉलम से होते हुए, हमारे बैकबोन से होते हुए ये हमारे बॉडी के डिफरेंट पार्ट से कनेक्टेड होता है। और इसी के कारण से हमारे बॉडी में कहीं पे कुछ भी फील होता है ना हमें, तो उसका पता हमारे ब्रेन को चल पाता है। दीज स्मॉल बोन्स give flexibility to our back. और यहाँ पर जो छोटे छोटे बोन्स होते हैं ना, इसी के कारण से हमारा जो बैक है, हमारा जो पीठ है वो फ्लेक्सिबल हो पाता है। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन भी पूछा है, what would happen if our backbone was made of just one straight bone. हमारा बैकबोन छोटे छोटे हड्डियों से मिलकर बना है, अगर ये एक ही हड्डी का बना होता, पूरा सीधा होता कुछ इस तरीके से, तो क्या होता? सोचिए कैसे चलते हम लोग, पूरा सीधा होके चलते, बैठते भी तो पूरा सीधा होके बैठते, थोड़ा सा भी फ्लेक्सिबिलिटी हमारे अंदर नहीं होता। तो यहाँ पर दो डेफिनेशन निकल के आया। पहला है वर्टिब्रा क्या होता है, तो उसका डेफिनेशन आप यहाँ से लेकर यहाँ तक लिखिएगा। और वर्टिब्रल कॉलम को डिफाइन करने के लिए बोला जाए तो आप इसको भी इंक्लूड करेंगे। वर्टिब्रल कॉलम को डिफाइन करने के लिए आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा लिखना पड़ेगा। इस वाले do you know में देखिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉइंट दिया गया है। इसमें लिखा है humans and giraffe have same number of bones in their neck, that is 7। मतलब आदमी के गर्दन में भी 7 हड्डी होता है और जिराफ के गर्दन में भी 7 ही हड्डी होता है। फिर भी सोचिए जिराफ का गर्दन कितना लंबा होता है, आदमी का गर्दन कितना छोटा होता है। इसका रीजन क्या है? Giraffes neck vertebra are however much much longer. Giraffe के गर्दन में जो छोटी छोटी हड्डियाँ होती है ना, उसका लंबाई सिर्फ ज़्यादा होता है, लेकिन साथ ही हड्डियाँ दोनों में पाया जाता है। हमारे स्केलेटल सिस्टम का तीसरा पार्ट जो कि है द रिब केज। अब चलिए इसके बारे में पढ़ लेते हैं। There are 12 pairs of ribs forming a cage around delicate organs like the heart and the lungs. आपको पता है कि हमारे बॉडी में बहुत सारे ऐसे ऑर्गन हैं जो कि डेलिकेट हैं, बहुत ही नाजुक हैं, और उनको प्रोटेक्ट करने का काम 12 पेयर्स ऑफ रिब्स करता है, मतलब 12 जोड़ा रिब्स करता है। अब ये रिब्स क्या है? ये जो हड्डियाँ दिख रही है ना, इसी को हम लोग रिब्स बोलते हैं। और ये सब एक केज बना लेते हैं, एक पिंजरा जैसा स्ट्रक्चर बना लेता है, आपको यहाँ पर दिख रहा है। और ये हमारे डेलिकेट ऑर्गन को प्रोटेक्ट करता है, जैसे कि हार्ट जो कि यहाँ पर होता है लेफ्ट साइड में, और लंग्स जो कि हमारे इस साइड में भी होता है और इस साइड में भी होता है। These are curved bones join to the backbone and the breast bone. ये हमारे बैकबोन से पीछे जो हड्डी है ना, ये वाला ऊपर तक गया है देखिए, और ब्रेस्ट बोन ये जो सामने बोन है यहाँ तक आया है, इससे दोनों से ये जुड़ा होता है, पीछे घूम के कुछ इस तरीके से दोनों से जुड़ा होता है। The last two pairs of ribs are called floating bones. अब देखिए रिब्स का जो सबसे अंतिम दो पेयर है, एक पेयर ये हो गया और एक पेयर ये हो गया, इसको हम लोग फ्लोटिंग बोन बोलते हैं। क्यों बोलते हैं फ्लोटिंग बोन? क्योंकि ये पीछे तो जुड़ा होता है लेकिन आगे आकर घूमकर ऐसे नहीं जुड़ा होता है, ये फ्लोट करते रहता है, हवा में लटका हुआ है, इसीलिए इसको हम लोग फ्लोटिंग रिब्स बोलते हैं। This is because they are connected to the backbone only, क्योंकि ये सिर्फ बैकबोन से ही जुड़ा है, and not the breast bone, और ये ब्रेस्ट बोन से जुड़ा हुआ नहीं है। इस वाले फिगर में देखिए सबका नाम लिखा है, कहाँ कहाँ पे क्या है। ये वाला डायग्राम आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसको बना के ट्राई कीजिएगा। यहाँ पर है ब्रेस्ट बोन, कहाँ पर इसको ब्रेस्ट बोन बोलते हैं। उसके बाद रिब्स कहाँ है, ये जो गोल गोल घुमा हुआ है इसी को रिब्स बोलते हैं। उसके बाद फ्लोटिंग रिब्स किसको बोलते हैं, ये वाला हो गया हमारा फ्लोटिंग रिब्स। और इन सब के मिलने के बाद जो स्ट्रक्चर बना इसी को हम लोग बोलते हैं रिब केज। तो यहाँ पर आपका दो लाइन इंपॉर्टेंट है, आप अंडरलाइन कर लीजिएगा। पहला ये कि रिब केज क्या होता है, इसका डेफिनेशन अगर आपसे पूछ दिया जाए तो आप यहाँ से लेकर यहाँ तक लिखेंगे। उसके बाद दूसरा इंपॉर्टेंट डेफिनेशन जो है वो है फ्लोटिंग रिब्स का, जो कि यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको लिखना होगा। हमारे स्केलेटल सिस्टम का सबसे अंतिम पार्ट है लिम्स। लिम्स क्या होता है? सिंपली हम लोग हाथ और पैर की हड्डियों को लिम्स बोलते हैं। यहाँ पर लिखा है the four limbs, four limbs हम लोग हाथ की हड्डियों को बोलेंगे। और the arms are joint to the spine by the shoulder girdles and collar bone. हमारी हाथ की जो हड्डियाँ होती है ना, वो हमारे स्पाइन से जुड़ा होता है। ये जो पीछे वाला हड्डी है ना, उससे जुड़ा होता है। किसके थ्रू? हमारे शोल्डर के थ्रू और हमारे कॉलर बोन्स के through. The upper arm has only one bone but the lower arm has two bones. इस वाले फोटो में देखिए, हमारा जो अपर आर्म है ना, यहाँ पर सिर्फ एक ही हड्डी है, लेकिन अगर हम लोग लोअर आर्म में देखेंगे ना तो यहाँ पर दो हड्डियाँ होती है। The hand has many small bones in the palm and fingers. और अगर हम लोग अपने हाथों और फिंगर्स की बात करें तो यहाँ पर बहुत सारे छोटे-छोटे बोन्स होते हैं। द हिंड लिम्स यानी कि जो नीचे वाला लिम्स होता है, यानी कि हमारा पैर, that is the legs, bear the weight of the whole body. ये हमारे बॉडी के पूरे वेट को उठा कर रखता है। The upper part of the hind limbs is made up of the longest bone of our body.
This bone is called femur. आपको अभी हम बताएं कि हिंड लिम्स हम लोग पैर की हड्डियों को बोलते हैं और इस हिंड लिम्ब का जो अपर पार्ट होता है ना, यानी कि ये वाला जो बोन है, ये हमारे बॉडी का सबसे लंबा बोन होता है और इसी को हम लोग फीमर बोलते हैं, F E M U R। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप इसको याद रखिएगा। द फीमर और thigh bones fits into the hip girdle. ये जो फीमर है ये हमारे हिप ग्रिडल से जुड़ा होता है, यहाँ जो हड्डी है ना उससे जुड़ा होता है। The femur is connected to the lower two bones of the leg at the knee. Femur का दूसरा एंड जो है ये हमारे लोअर बोन से कनेक्टेड होता है। यहाँ पर दो हड्डियाँ होती है, जैसे हमारे हाथ में यहाँ पर दो हड्डी था, उसी तरह से हमारे पैर में भी यहाँ पर दो हड्डी होता है और नी पर यानी कि घुटना पर ये फीमर से जुड़ा होता है। There are many small bones in the ankle and toe region. थोड़ा सा और नीचे हम लोग जाएंगे अपने एंकल और टो वाले रीजन में, तो यहाँ पर बहुत सारे छोटे छोटे बोन्स हमें मिलेंगे। जैसे हम लोग का हैंड बना हुआ है ना, उसी तरीके से हम लोग का लेग भी बना हुआ है। ऊपर आप देखिए एक बोन था, यहाँ पर देखिए एक बोन है, उसके बाद यहाँ पर दो बोन हो गया, यहाँ पर भी देखिए दो बोन है। उसके बाद यहाँ पर बहुत सारे छोटे छोटे बोन्स आ गए, तो इसमें भी बहुत सारे छोटे छोटे बोन्स आ गए। अब तक हम लोग जितना कुछ पढ़े उसमें आपको फोर लिम्स का डेफिनेशन याद रखना है, आप इसको अंडरलाइन कर लीजिएगा। फोर लिम्स को डिफाइन करने के लिए आपको इतना लिखना होगा, और अगर आपको हिंड लिम्स के बारे में पूछ लिया जाए तो आप ये वाला लाइन लिखेंगे। उसके बाद हम लोग क्या पढ़े, सबसे बड़े बोन की बात की हम लोग। सबसे बड़ा बोन कौन होता है, फीमर। उसको डिफाइन करने के लिए आपको ये वाला लाइन पूरा यहाँ से लेकर यहाँ तक लिखना होगा। सबसे लंबे बोन का नाम तो हम लोग जान लिए। अब देखिए यहाँ पर इस वाले डू में सबसे छोटे बोन का नाम भी दिया गया है। The smallest bone in our body is the stirrup bone, जिसको हम लोग स्टेप्स भी बोलते हैं, इन द ईयर, ये हमारे कान में होता है, which measures just one fourth of a centimetre. ये एक सेंटीमीटर का एक चौथाई ही होता है इसका लेंथ। एक सेंटीमीटर कितना होता है, लगभग इतना होता है एक सेंटीमीटर। अगर इसको हम लोग चार भाग में बांट देना तो जो एक भाग जितना लंबा हुआ इतना ही बड़ा बोन होता है, ये जो है स्टेप्स। फाइनली इस चैप्टर में यहाँ तक के पोर्शन को हमने कंप्लीट कर लिया। इसके बाद जितना सारा टॉपिक्स बचा उसको हम लोग पार्ट टू में पढ़कर कंप्लीट कर लेंगे। ये चैप्टर अगर आपके स्कूल के सिलेबस में है तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसके अगले पार्ट का वीडियो हम बहुत जल्दी अपलोड कर देंगे। चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, इस चैनल के बारे में अपने दोस्तों को बताइए और इन सब के बदले में हम आपके पढ़ाई को और भी ईजी और इंटरेस्टिंग बनाते रहेंगे। अब तक आपके साइंस के जितने सारे चैप्टर्स को मैंने कंप्लीट करवा दिया है उनके वीडियोज़ को देखने के लिए लेफ्ट साइड में क्लिक कीजिए और इसके बाद वाले क्लास का वीडियो देखने के लिए राइट साइड में क्लिक कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।